Hello students, तो हमारे NCERT podcast के अंदर हम लोग कवर कर रहे हैं thirteen group of P block, जहां पे अब तक हम लोगों ने डाइबोरेन के स्ट्रक्चर के बारे में बात कर ली थी। आइए बढ़ते हैं आगे, स्टार्ट करते हैं अपने पेज नंबर 314 के साथ। तो हम वहीं से कंटिन्यू कर रहे हैं। Page number 314, boron also forms a series of hydroborates. Boron जो है वो हाइड्रोबोरेट्स बनाता है। The most important one is the tetrahedral BH4 minus ion. Tetrahydridoborates of several metals are known. Lithium and sodium tetrahydridoborates, also known as borohydrides, are prepared by the reaction of metal hydrides with B2H6 in diethyl ether. तो यहां पर आपसे बात कर रहा है एक स्पेशल कैटेगरी ऑफ कंपाउंड्स के बारे में जिन्हें हम BH4 minus के नाम से जानते हैं और इन्हें हम लोग हाइड्रो हाइड्रिडोबोरेट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हाइड्रिडोबोरेट्स। और ये जो दो हाइड्रिडोबोरेट्स हैं, सॉरी जो हाइड्रिडोबोरेट्स हैं, इनके तो बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल हैं जो आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर बहुत यूज करते हो। एक होता है लिथियम सॉरी LiBH4 और NaBH4, है ना। तो बेसिकली आप जिसे काम में लेते हो वो है आपका LiBH4, और इससे भी ज्यादा काम में जो आप लेते हो वो होता है आपका NaBH4, जो कि रिडक्शन के काम में आता है। इसकी इस लाइन के हिसाब से कह रहा है कि जब भी आपको सोडियम हाइड्रिडोबोरेट बनाना है यानी NaBH4 बनाना है, तो NaBH4 बनाने के लिए आपको कुछ भी नहीं करना होगा। सिंपल आप सोडियम हाइड्राइड की रिएक्शन किसके साथ करवाओगे? B2H6 के साथ। तो यहां पर जो है, यहां से NaH से एक H minus transfer होगा। एक्चुअली दो NaH होंगे तो दो NaOH से दो H minus transfer होते हैं। जो आपका B2H6 है उसके बॉन्ड का सिमेट्रिकल क्लीवेज होता है जो मैंने आपको बताया था, और उससे आपको यहां पर क्या मिलता है? NaBH4 मिल जाता है। तो ये भी काम की रिएक्शन है जो आपको पता होनी चाहिए। उसके अलावा देखो फिर से आपको यहाँ पर डाइबोरेन के बारे में कुछ बताया गया है। तो ये डायग्राम दिया गया है, डाइबोरेन का ऑर्बिटल डायग्राम दिया हुआ है। और अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर देखें डैश बना हुआ है ऑर्बिटल। देखो ये सॉलिड ऑर्बिटल है, जबकि यहाँ पर डैश लाइंस बनी हुई हैं। ये आपके डीलोकलाइज्ड ऑर्बिटल को दिखाता है, मतलब ये बनते और टूटते रहते हैं, ये एक फिक्स्ड बॉन्ड नहीं है। और उसी के बारे में देखो नीचे लिखा हुआ भी है बॉन्डिंग इन डाइबोरेन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Bonding in diborane, each boron atom uses sp3 hybrid orbitals for bonding. तो आपको ध्यान रखना है, इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो डाइबोरेन बनता है इसमें जो बोरोन एटम है वो कौन से स्टेट में होता है? sp3 hybridise state में होता है। तो एक इंपॉर्टेंट चीज।
आगे बढ़ो, out of the 4 sp3 hybrid orbitals on each boron atom, one is without an electron and shown in broken unit या ब्रोकन लाइंस। तो ये जो एक ऑर्बिटल है इसमें किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, जिसको यहां पर ब्रोकन लाइंस दिखाया गया है। यहां एक एक इलेक्ट्रॉन होता है, यहां एक इलेक्ट्रॉन है। ऐसे ही आपके पास एक और जो दूसरा बोरोन एटम है, सेम उसके पास भी क्या है, ऐसे sp3 hybridised orbitals होते हैं जिनके अंदर एक एक अनपेड इलेक्ट्रॉन है। और यहां पर भी एक जो आपका ऑर्बिटल है वो तो पूरा सॉलिड होगा, लेकिन एक जो है उसे डैश्ड लाइन से दिखाया जाएगा। ठीक है, अब ये आगे क्या कह रहा है कि the terminal BH bonds are normal to centre two electron bonds. क्या लिखा हुआ है? The terminal BH bonds are normal to centre two electron bond. तो ये जो आपके टर्मिनल बॉन्ड्स हैं ये वाले, ये normal to centre two electron bonds हैं, क्योंकि यहां पर दो सेंटर हैं और दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। लेकिन जो ब्रिज बॉन्ड है, अब देखो ये ब्रिज बॉन्ड कैसे बनता है, तो ये जो बीच वाला हाइड्रोजन एटम होगा वो अपना इलेक्ट्रॉन शेयर करता है इन दोनों ऑर्बिटल्स के साथ। ऐसे ही ये हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा। तो इस तरह से आपके पास एक डीलोकलाइज्ड ऑर्बिटल फॉर्म होता है। क्या होता है? डीलोकलाइज्ड ऑर्बिटल, मतलब यहां पर एक इलेक्ट्रॉन बोरोन का और एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का, दो इलेक्ट्रॉन मिलकर इन तीन एटम्स को आपस में बांध कर रखते हैं और इस बॉन्ड को हम बोलते हैं three centre two electron bond. तो इस तरह से देखो आपको बोरोन की दूसरी, डाइबोरेन की दूसरी स्ट्रक्चर सिखाई हुई है, जिसमें इस तरह से एक इलेक्ट्रॉन क्लाउड बनता है जिसमें बीच में हाइड्रोजन है। यहां पर भी इलेक्ट्रॉन क्लाउड बनता है, बीच में हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन इधर है और एक हाइड्रोजन इधर है। तो इस तरह से आपका ये B two H six form होता है और यही सारी चीजें इसने हमें बताया है। और इस बॉन्ड को इसने क्या नाम दिया है? बनाना बॉन्ड। तो आप इसे ब्रिज बॉन्ड भी बोल सकते हो और आप इसे बनाना बॉन्ड के नाम से भी जानते हो। तो बी टू एच सिक्स की जो स्ट्रक्चर है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए चलते हैं आगे अपने पेज नंबर 314 का ये आगे का पार्ट है। Both LiBH4 and NaBH4 are used as reducing agent in organic synthesis. ये मैं आपको पहले बता चुका हूं, ये आप जानते भी हैं कि NaBH4 और LiBH4 ये रिड्यूसिंग एजेंट्स की तरह काम करते हैं। They are useful starting materials for preparing other metal borohydrides. ये सब ऐसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन नहीं है। चलिए अब आए बढ़ते हैं uses of boron and aluminium. तो ये आपका पेज नंबर 314 का ही पार्ट है, उसी के ऊपर दिया हुआ है। Boron being extremely hard refractory solid. अभी जो रिफ्रैक्टरी टर्म है, रिफ्रैक्टिव सॉलिड, रिफ्रैक्टरी सॉलिड का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है हीट रेजिस्टेंट। क्या होता है? हीट रेजिस्टेंट, मतलब हाई टेम्परेचर पर भी आप इनको काम में ले सकते हो।
So boron being extremely hard refractory solid of high melting point, low density and very low electrical conductivity finds many applications. Boron fibers are used in making bulletproof vest and light composite material for aircraft. तो ये इसका सबसे पहला और इंपॉर्टेंट यूज है जो आपको ध्यान रखना है। बोरोन क्योंकि बहुत एक्सट्रीमली हार्ड होता है, इसलिए एक तो ये बुलेट प्रूफ वेस्ट बनाने के काम में आता है। तो आप इसको इस तरह से यहाँ से एनालाइज करें। पहले हम बोरोन के बारे में देख लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है। एक तो किस काम में आता है, बुलेट प्रूफ वेस्ट बनाने में, ठीक है। ऑर्गेनिक का एक पॉलीमर होता है केवलर, वो भी इसी काम में आता है। बोरोन के फाइबर्स भी इसी काम में आते हैं। दूसरा आपके पास पार्ट्स ऑफ एयरक्राफ्ट बनाने के काम में आता है बोरोन। लाइट होता है लेकिन हार्ड बहुत होता है, इसलिए आगे बढ़े। The boron B ten isotope has high ability to absorb neutrons and therefore metal borides are used in nuclear industry as protective shield and control rods. तो ये भी आप ध्यान रखना, बी टेन आइसोटोप को आप यूज करते हो दो चीजों में, एक तो क्या, प्रोटेक्टिव शील्ड्स, प्रोटेक्टिव शील्ड्स, और दूसरा किस काम में आता है, कंट्रोल रॉड्स बनाने के काम में आता है। कहां पर? In nuclear reactors. तो न्यूक्लियर रिएक्टर्स में दो चीजें बनाने के लिए भी बोरोन काम में आता है। बड़ा इंपॉर्टेंट यूज है बोरोन का। आगे बढ़ो। The main industrial application of borax and boric acid is in the manufacturing of heat resistant glasses. क्या? हीट रेजिस्टेंट ग्लासेस, या फिर आप इन्हें पायरेक्स ग्लास भी बोलते हो। तो पायरेक्स ग्लास या फिर आपके पास ग्लास वूल हो गया या फिर फाइबर ग्लास हो गया, ये बनाने के। तो पायरेक्स ग्लास का नाम याद रखना, ये आपके पास हीट रेजिस्टेंट होता है। कैसा होता है? हीट रेजिस्टेंस ये ग्लास होता है। Glass wool basically sound proofing के लिए भी काम में आती है, या फिर किसी चीज दो वॉल्स के अंदर अगर आपको हीट ट्रांसफर को रोकना है, अपने यहाँ तो नहीं, जहाँ ठंडी कंट्रीज है ना, वहां पर वॉल्स के अंदर ग्लास वूल की फिलिंग की जाती है ताकि जब आप अंदर हीटर चलाएं तो वो बाहर नहीं कंडक्ट हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। Borax is also used as flux for soldering metals, for heat scratch and stain resistant glazed coating to earthenwares and as constituent of medicinal soaps. तो बोरेक्स का बहुत यूज है। बोरेक्स एक तो स्लाइम बनाने के भी काम में आता है, उसके अलावा जो आपके पास मिट्टी के बर्तन होते हैं, ठीक है, उनके अंदर ग्लेज्ड कोटिंग के लिए काम में आता है, ग्लेज्ड कोटिंग करने के लिए काम में आता है। तो बोरेक्स आपका सेकंड है जिसका छोटा सा यूज है, ठीक है। एक तो एज सोल्डरिंग मटेरियल, और दूसरा किसमें काम में आता है? एज फॉर ग्लेज्ड यानी चमकदार कोटिंग फॉर अर्थन पॉट्स। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। An aqueous solution of orthoboric acid is generally used as mild antiseptic. तो ये आपके H3BO3 का यूज है, एंटीसेप्टिक की तरह काम में आता है। ये देखें, aluminium is a bright silvery white metal with high tensile strength. It has a high electrical and thermal conductivity. On a weight to weight basis the electrical conductivity of aluminium is twice that of copper. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अगर आप सेम मास की बात करो, फॉर सेम मास, मतलब आपने 10 ग्राम कॉपर लिया है और 10 ग्राम एल्यूमिनियम लिया है, तो एल्यूमिनियम की जो कंडक्टिविटी है, है ना, कंडक्टिविटी को कप्पा से लिख लो, के से, या सिंपल लिख लेना, is twice of conductivity of copper. That means आप अगर कंपेयर करो तो एल्यूमिनियम की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी कॉपर से क्या होती है, ज्यादा होती है। Aluminium is used extensively in industry and everyday life. It forms alloys with copper, magnesium, manganese, silicon and zinc. Aluminium in its alloys can be given shapes of pipes, tubes, wires, plates or foils, and therefore find used in packing and all these industries, है ना। पैकिंग हो गया, यूटेंसिल मेकिंग हो गया, कंस्ट्रक्शन, एरोप्लेन बनाने के लिए एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम की अलॉय काम में आती है। आप ध्यान रखना, एरोप्लेन के जो कंपोनेंट्स बनते हैं उनमें mainly magnesium plus aluminium alloy काम में आती है। तो एल्यूमिनियम के छोटे छोटे यूजेस हैं। The use of aluminium and its compounds for domestic purpose is now reduced considerably because of their toxic nature. तो क्योंकि इनका नेचर टॉक्सिक होता है, इसलिए इनके जो कंपाउंड्स हैं उनका यूज क्या होता है, लिमिट कर दिया गया है। और यहीं पे खत्म होती है आपकी थर्टींथ ग्रुप यानी boron family की रिएक्शंस और उनकी प्रॉपर्टीज। तो अब आप जो मैंने आपको पेज वाइज शॉर्ट नोट्स बनवाए, इनको अच्छे से अरेंज करके रखें और ये आपको बहुत हेल्प करेंगे जब आप।